Hello everyone, welcome to the new world with IITian thinking. तो आज हम सीखने वाले हैं introduction of functional group in chemistry, ठीक है ना। तो हमारी Basic Organic Chemistry स्टार्ट हो चुकी है जीरो से, जिसमें हमने दो लेक्चर ऑलरेडी पढ़ रखे हैं। अब ये हमारा तीसरा लेक्चर होगा फंक्शनल ग्रुप इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो हम इस पे इसको बताने से पहले, ठीक है ना, हम थोड़ी सी चीज़ें समराइज करना चाहते हैं ताकि आपकी कनेक्टिविटी बनी रहे। देखिए, हमने स्टार्ट किया था Organic Chemistry जीरो से पढ़ना, ठीक है ना, प्रॉपर तरीके से हमने बताया, ठीक है ना, बेसिक इंट्रोडक्शन यहीं से शुरुआत होती है Organic Chemistry से, जीरो से एडवांस तक का सफर स्टार्ट हो गया था। फिर हमने पढ़ाया आपको क्या, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड पढ़ाया, ठीक है ना। दूसरा लेक्चर ये हमने प्रॉपर तरीके से डिस्कस कर लिया है, ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होते हैं, इसकी क्लासिफिकेशन क्या होते हैं, ठीक है। अब आज तीसरा लेक्चर हमारा है, तीसरा लेक्चर क्या है, फिर हाँ इसके बाद एक लेक्चर हमने और पढ़ा, रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। फिर हमारा ये चौथा लेक्चर है इंट्रोडक्शन ऑफ फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको कुछ चीजें नहीं समझ आ रही है तो पिछला लेक्चर देखिए, ठीक है। बाकी ये जीरो से Organic Chemistry स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अब देखिए फंक्शनल ग्रुप होता क्या है। तो दोस्तों फंक्शनल ग्रुप का अगर इंट्रो हम डेफिनेशन की बात करेंगे ना, तो ये क्या होता है, functional group is a group of atom which determines the chemical property of compound. मतलब यह क्या होता है, एटम का ग्रुप होता है जो केमिकल प्रॉपर्टी डिटरमाइन करता है, ठीक है ना, कंपाउंड का केमिकल प्रॉपर्टी, ठीक है ना। अब आपको ऐसे में तो समझ में आया नहीं होगा लिखा लिखा, ठीक है ना। तो हम चीज़ों को डिस्कस करते हैं। आपको जो जो फंक्शनल ग्रुप हम लिखाने वाले हैं उसे याद रखना, ये बहुत काम आने वाले हैं। आप कोई भी टॉपिक पढ़ो, इनके बिना केमिस्ट्री, Organic Chemistry में पढ़ ही नहीं सकते। फंक्शनल ग्रुप ये बताओ, अगर आप किसी गाँव में जा रहे हो, ठीक है ना, तो किसी का नाम आपको पता, नाम नहीं पता तो आप कि, कैसे पहचानोगे ये कौन है, ये कौन है, ठीक है ना। खोजने गए हो किसी के गांव में, नाम ही नहीं पता किसको खोजने गए हो, तो सभी लोगों का नाम पता होना चाहिए। तो आप केमिस्ट्री पढ़ने जा रहे हो Organic Chemistry, तो आपको यही नहीं पता कि Organic Chemistry में ये कौन से वाले हैं भैया, वो वाले भैया कौन से हैं, उन अंकल का नाम क्या है, ये वाले छोटू छोटू का नाम क्या है, ठीक है। तो सारी चीज़ें पता होना चाहिए। तो ये नाम बताता है ना, ठीक है ना, Organic Chemistry में कौन क्या है, किसका क्या नाम है। तो देखो हम स्टार्ट करते हैं, पहला नाम लिखना। जैसे मान लो अगर कहीं पे आपको यक्स लिखा आ जाए, ये बॉन्ड है, ठीक है ना, एक्स लिखा आ जाए, तो ये होता है हैलोजन। क्या होता है, हैलोजन, ठीक है ना। अब जैसे इसको फार्मूला के फॉर्म में कैसे लिखते हैं, आर एक्स, ठीक है ना, आर एक्स। अब कोई कहेगा एक्स क्या क्या हो सकते हैं, तो देखो एक्स की जगह फ्लोरीन हो सकते हैं, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, ठीक है, और आयोडीन भी हो सकता है, ये एक्स की जगह हो सकते हैं। जो फार्मूला ऑफ कंपाउंड होगा वो आर एक्स होगा ना। अभी आर भी बताते हैं क्या होता है, टेंशन मत लो ना, एक एक चीज। और जनरल नाम क्या होता है इसका, एल्काइल हैलाइड। क्या होता है, एल्काइल हैलाइड। अभी हम आईयूपैक नेमिंग पढ़ेंगे ना, प्रॉपर पढ़ेंगे, ये तो जनरल नाम पढ़ रहे हैं बस अभी, ठीक है ना। अभी उसके एकदम उसके बारे में जाके अभी इनसे जाके पूछेंगे, और आपके घर में कौन कौन मेंबर हैं, ठीक है ना, उनका नाम क्या है, पूरा डिटेल पढ़ेंगे। ये बेसिक इंट्रोडक्शन।
ठीक है, तो ये हो गया पहले का। अब देखो अगर हम दूसरे भाई का नाम पूछते हैं तो दूसरा आता है ओ एच। क्या? ओ एच। इसका फॉर्मूला कैसे लिखेंगे? आर ओ एच, और नाम क्या हो जाएगा? अल्कोहल। क्या? अल्कोहल, ठीक है ना। अब देखो तीसरे भाई का नाम लिखते हैं ऐसे, ठीक है ना, इसका नाम क्या हो जाएगा? देखो आर ओ आर लिख देंगे, ठीक है ना। इसका नाम क्या हो जाएगा? ईथर। क्या हो जाएगा? ईथर। देखो इधर भी आर है, इधर भी आर है, ठीक है। लेकिन अगर मान लो अगर इधर आर है, इधर कोई दूसरा आर है, ऐसे बना दी, देखो अलग अलग है ना, ये डैश मतलब दूसरा है, तो ये क्या है? ये हमारा सिमेट्रिकल ईथर हुआ। क्या? सिमेट्रिकल, और ये हमारा एसिमेट्रिकल ईथर हुआ, ठीक है ना। ऐसे याद रख लेना, समझ गए बात आप। अब देखो अगले भाई का नाम पढ़ते हैं। अगले भाई का नाम क्या है? ऐसे आ गया आपके सामने कोई, ठीक है ना, दिख रहा है आपको। तो इस भाई को फार्मूला हम कैसे लिखेंगे? R C double one O H, ठीक है ना। तो इसका नाम क्या हो जाता है? एल्डिहाइड, एल्डिहाइड, ठीक है। ऐसे ही अगला हम लिखेंगे C double O one O H आ जाता है, तो इसका नाम क्या होता है? आर एसिड होता है। क्या होता है? एसिड होता है। इसका नाम होता है एसिड। कौन सा acid? Carboxylic acid, carboxylic acid, ठीक है ना। अच्छा, इसके साथ एक और भाई होता है इसका, उसको भी लिख देते हैं कीटोन। मान लो यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ है, फिर यहाँ एक बॉन्ड है, और फार्मूला क्या है? R C double bond O R, तो इसका नाम क्या होता है? कीटोन होता है, ठीक है ना। फार्मूला ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है ना। ये बॉन्ड दिखाया गया था, गया था इनमें आर जोड़ दिया। आर क्या होता है अभी लास्ट में हम डिस्कस करते हैं, ठीक है ना, ठीक है। बाकी देखो मैंने आगे लिख दिया जल्दी जल्दी ताकि आपका टाइम ना वेस्ट हो। देखो जैसे एन एच टू है तो आर एन एच टू को क्या बोलेंगे? अमाइन। एन ओ टू है तो आर एन ओ टू क्या बोलेंगे? नाइट्रोएल्केन। सी एन है तो इसको आर सी एन लिख सकते हैं ओपन करके से, इसको साइनाइड या नाइट्राइल बोलते हैं, ठीक है ना। अब दो हमारे और बच रहे हैं, उनको भी हम आपको बता ही देते हैं, ठीक है ना, बोर्ड पे लिख के बता देते हैं उनको। देखो दो चार बच रहे हैं, फिर आपको आर की कहानी थोड़ी सी समझाते हैं। जैसे मान लो अगर आपको एन सी है ना, तो फार्मूला क्या हो जाएगा? आर एन सी, और इसको क्या बोलेंगे? आइसोनाइट्राइल। क्या बोलेंगे? आइसोनाइट्राइल, ठीक है। एस एच है तो आर एस एच लिखोगे फार्मूला, इसको क्या बोलेंगे? थायोल बोलेंगे। और मान लो एस एस ऐसे है तो इसको R S R S thio ether बोलेंगे, ठीक है ना, थायो ईथर बोलेंगे, समझ गए, थायो ईथर बोलेंगे। अब एक लास्ट चीज और बताना चाहते हैं आपको, देखो लिख लेना इसे। जैसे मान लो आपके पास एसिड था, ये कार्बोक्सिलिक एसिड था, ठीक है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड था। इससे बहुत सारे डिराइव्ड होते हैं, ठीक है ना, वो मैं बताता हूँ। मान लो इसमें क्या कर दो, दिख रहा है आपको, हाँ, इसमें आप क्या करो, इस ओ एच को हटाओ और उसके जगह क्या कर दो, क्या कर दो भाई, यहाँ पे प्लस ओ आर लगा दो, तो क्या हो जाएगा, R C double bond O, इसके जगह ओ आर आ गया, ओ आर आ गया, ठीक है ना। तो इसका नाम क्या होगा, ये तो कार्बोक्सिलिक एसिड था, क्या था, कार्बोक्सिलिक एसिड था, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, एसिड एस्टर, क्या हो जाएगा, एसिड एस्टर, याद रख लेना। ये क्या है, एस्टर, एसिड, एसिड से बना है ना, तो इसका एसिड एस्टर, ठीक है ना, एस्टर, शॉर्ट में एस्टर बोलेंगे। अगर मान लो ओ एच को हटा के हम क्या जोड़ देते हैं, प्लस हैलोजन जोड़ देते हैं एक्स, मतलब R C double bond O, यहाँ पे एक्स जोड़ दिए। एक्स क्या हो सकता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो ये क्या हो गया, एसिड हैलाइड। क्या हो गया, एसिड से आ रहा है ना, एसिड हैलाइड, ठीक है। अगर मान लो फिर से अगली कहानी, इसे नोट करते जाना, ठीक है ना। अगली कहानी हम इसे इरेज करके लिखते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं। मान लो यहाँ पे क्या जोड़ दिए, उसे हटा के हम क्या जोड़ दिए, एन एच टू जोड़ दिए, R C double bond O N H two, दिख रहा है। तो इसे कहेंगे एसिड एमाइड। क्या बोलेंगे, एसिड एमाइड, ठीक है ना। ये सब चीज़ें भी आनी चाहिए। एसिड एमाइड हो गया। अब देखो एक लास्ट और बताना चाहता हूँ। अगर मान लो यहाँ पे क्या जोड़ दो, उसे हटा के क्या जोड़ दो, plus O C double bond O R, दिख रहा है। तो क्या हो जाएगा, R C double bond O, O C double bond O R, तो ये क्या हो जाएगा, एसिड एनहाइड्राइड हो जाएगा, एसिड एन एनहाइड्राइड, ठीक है। ये चीज़ें याद रख लेना, ठीक है ना। हमने सारी चीज़ें बता दी, इसे नोट करना। अब देखो एग्जाम्पल भी कराएंगे, उससे पहले हम आपको ये आर का कॉन्सेप्ट समझाना चाहते हैं। जैसे देखो आर का कॉन्सेप्ट क्या होता है, जैसे आपके पास मान लो कोई एल्केन है, क्या है, सी एच फोर है, सी एच फोर है, इसमें से आप क्या कर दो, एक हाइड्रोजन कम कर दो, तो हमारा क्या बन गया, सी एच थ्री बन गया। और एक हाइड्रोजन कम हुआ तो उसकी जगह एक बॉन्ड लगा रहेगा। तो यही होता है हमारा आर। आर को क्या बोलते हैं, एल्काइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एल्काइल, ठीक है ना। अब मैं आपको कुछ और चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ, क्योंकि आपको बेसिक चीज़ें जो आपको यूज होंगी, जैसे एल्केन में हमने फार्मूला क्या पढ़ा था, C N H two N plus two पढ़ा था, ठीक है ना। ये एल्केन का फार्मूला था, ठीक है। एल्केन में क्या होते थे, सिग्मा बॉन्ड होते थे, मतलब सिंगल बॉन्ड जहां होगा वो एल्केन होगा, और ये एल्केन का फार्मूला है। अब आपको मान लो दिया है C two H six given है, ठीक है। तो आपको पता करना है ये एल्केन है या नहीं है। तो ये एन क्या होता है, ये याद रख लो, एन नंबर ऑफ कार्बन है। क्या है, नंबर ऑफ कार्बन, ठीक है। तो अगर मान लो आपको ये फार्मूला गिवन है तो आपको ये पता करना है ये एल्केन है कि नहीं है। तो यहाँ कितने कार्बन है, दो, मतलब एन बराबर कितने हैं, दो है। अब इस दो को ना इस फार्मूले में पुट कर लो, अगर यही वाला आ जाता है फार्मूला, ये वाला आ जाता है तो मान लेना ये एल्केन का फार्मूला है, ठीक है। तो एन बराबर यहाँ दो रखो, C two H two plus two, तो C two H four plus two, C two H six. अरे ये तो यही आ गया फार्मूला, मतलब ये एल्केन का फार्मूला है, एल्केन है, मतलब ये क्या है, एल्केन है। सी टू एच सिक्स क्या है, एल्केन है। अब एल्केन में हमने पढ़ा है क्या होते हैं, हमेशा सिंगल बॉन्ड होते हैं। तो सिंगल बॉन्ड हर सिंगल दो कार्बन है, दो कार्बन बना लो। अब ये तो आंख मुंह आंख बंद करके कह सकते हो सिंगल बॉन्ड है हर जगह। छह हाइड्रोजन है, लगा लो छह हाइड्रोजन, एक दो तीन, ठीक है ना, एक दो तीन। अब आप कहोगे सर यही क्यों नहीं पूरे हाइड्रोजन लगा दो, इसी कार्बन पे लगा दो ना, ऐसे ऐसे। तो डियर एक कार्बन के पास चार हाथ हो सकते हैं, शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। ये कार्बन के चार हाथ हैं, देखो एक दो तीन एक चार, ये कार्बन के पास चार हाथ है, एक दो तीन चार, ठीक है ना। हमेशा कार्बन को चार हाथ ही होना चाहिए, ठीक है ना, समझ गए बात। अब एक और बना लो, जैसे मान लो सी एच फोर है, तो यहाँ कार्बन कितना, ये पता करना है एल्केन है कि नहीं है, तो कितने कार्बन है, एन बराबर एक कार्बन है। इस फार्मूले में पुट कर दो, तो C one H two one plus two, तो सी एच फोर। हाँ भाई ये तो आ गया, ये तो फार्मूला में रखने पे यही आ गया, मतलब ये एल्केन है, एल्केन है, समझ गए ना, एल्केन है मतलब सिंगल बॉन्ड होंगे, C H H H H. और कार्बन को हमेशा चार हाथ पहनाने हैं कैसे भी करके हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये एल्केन है। अब इसी तरीके से पूरा होता है, एल्कीन भी होता है, क्या होता है, जैसे एल्कीन का क्या होता है, C N H two N, यही होता है, ये एल्कीन का फार्मूला होता है। मान लो आपको गिवन है C two H four given है, ये पता करना है ये, ये एल्केन है कि एल्कीन है। तो आप एल्केन का क्या होता है, एल्केन का भी लिख लो C N H two N plus two. तो यहाँ पे देखो एल, पहले एल्केन बारे में वा, वाले में रखो, एन बराबर कितना है दो, ये एल्केन है, ठीक है ना, क्या है एल्केन है, और ये एल्कीन है, ठीक है, ये एल्कीन है। तो यहाँ पे देखो एन बराबर कितना है, दो है, तो दो बराबर इसमें भी रखो इसमें भी रखो, जो फार्मूला में एन बराबर दो रखने पे ये आ जाता है वो वही होगा। तो एन बराबर में पहले इसमें रखते हैं, तो सी टू एच दो दूनी चार और छः हो जाएगा, ये तो आया नहीं, मतलब ये एल्केन नहीं है, ये एल्केन नहीं है, क्या एल्केन नहीं है। अब एन बराबर इसमें रखो, ठीक है, दो, तो सी टू और दो दूनी चार, अरे ये तो आ गया यही वाला, मतलब ये एल्कीन है, क्या है एल्कीन है, समझ गए आप। ऐसे ही एल्काइन वाला भी निकालते हैं, C N H two N minus two होता है एल्काइन का, तो ऐसे निकाल लेंगे, ठीक है। अब देखो हमेशा कभी भी कहीं से भी अगर एल्केन एल्कीन एल्काइन, चाहे एल्केन हो, ठीक है, चाहे एल्कीन हो और चाहे एल्काइन हो, ठीक है, उसमें से एक हाइड्रोजन निकाल देते हो तो क्या बनता है, एल्काइल बनता है। क्या बनता है, एल्काइल, ठीक है ना। और एल्काइल का अगर फार्मूला देना चाहें तो C N H two N plus one होता है, ये ऐसे भी निकाल सकते हो, ठीक है। तो ऐसे मान लो आपके पास सी एच थ्री है, ये पता करना है ये एल्काइल है कि नहीं, मतलब एल्काइल मतलब आर है कि नहीं है, तो इस फार्मूले में रख दो। कितने कार्बन है, एक कार्बन, तो इसमें रखो C one H two one plus one, तो सी एच थ्री आ गया ना, यही आ गया, तो ये एल्काइल है, ठीक है। ऐसे पता कर सकते हो, ठीक है ना। और ये इसका मतलब क्या था, जैसे देखो एल्केन क्या होता है, सी एच फोर होता है, इसमें से एक हाइड्रोजन निकाल दोगे तो सी एच थ्री बनेगा, यही तो बना ना। ऐसे भी कर सकते हो, तो कैसे भी आप कर सकते हो, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो आगे बढ़ते हैं, अब आपको हम सिखाते हैं, थोड़ा एग्जाम्पल लेंगे और उसके थ्रू हम बताते हैं फंक्शनल ग्रुप पहचानना, ठीक है। तो इसमें बताना है आपको कौन से फंक्शनल ग्रुप लगे हुए हैं, तो बहुत आसान काम है, बस आपको ये टेबल आना चाहिए जो बत लिखा है मैंने, ठीक है। तो देखो ये तो ओ एच है, तो ओ एच को क्या बोलते हैं, अल्कोहल बोलते हैं। हाँ ये अल्कोहल है, कोई लिखने की जरूरत है, अल्कोहल है बता दो। अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमने आपको बताया है लिखना ना, स्ट्रक्चर लिखना, ये कार्बन ही है, और यहाँ पे कुछ नहीं, एक दो कार्बन के चार हाथ होने चाहिए, तो यहाँ पे कितने हैं, एक दो तीन है, एक कमी है तो एक को हाइड्रोजन लगा दो। अब देखो ये कौन है, C double one O H है, ये वाला मैच कर रहा है, ठीक है, ये वाला एल्डिहाइड दिख रहा है ना, ये C double one O H, देखो C double one O H, और आर की जगह आर को क्या माना करो, कार्बन समझा करो, आर को कार्बन समझ के चला करो। तो और इधर वाला आर है, ये देखो कार्बन है ना, आर को अभी कार्बन समझने की भाषा में कार्बन समझो। तो देखो C double one O H हो गया, ये हो गया पूरा दिख रहा है, और इधर आर है, आर मतलब कार्बन, तो इधर आर है मतलब ये कार्बन है, ठीक है, ऐसे समझो। यहाँ पे देखो यहाँ पर भी सेम चीज है, यहाँ पर कुछ नहीं एच है और यहाँ कार्बन है, तो वो भी यहाँ पे एल्डिहाइड है, ये कौन सा एल्डिहाइड है। यहाँ पर ये क्या है, ये भी एल्डिहाइड है। यहाँ पे क्या है, सी एन सी है, तो एन सी को क्या लिखा है हमने, बताओ बताओ, एन सी को हमने लिखा है ना, वो तो समझा दिया है, एन सी को क्या लिखा था मैंने, आइसो, आइसो नाइट्राइल लिखा था एन सी को, ठीक है ना, लिखे होगे अगर आप नोट किए होगे तो कुछ भी बनाओ। अब यहाँ पे देखो ये क्या है, तो ये तो C double one O N H two है, देख लो C double one O N H two कहाँ लिखा है, वो तो हमने लिखाया था ना अभी आपको एसिड वाले में। देखो मैं यहाँ पर भी लिखा हूँ, वो दिखा देता हूँ आपको, ये अपने नोट्स में देखो C double one O N H two ये है, तो एसिड अमाइड लिखाया था ना यहाँ पे, तो एसिड अमाइड हो जाएगा। ये क्या है, एसिड अमाइड है, ठीक है ना, ये एसिड अमाइड है, ठीक है, ये हो गया।
अब देखो, अब देखो, अब मैं आपको और बताता हूँ, अगला कुछ एग्जाम्पल्स लिखते हैं। अब इसमें बताना है, खटा खटा बता दो, ये डबल बॉन्ड दिख गया, ये एल्कीन है। कौन सा functional group है? एल्कीन है। इसमें तो कोई डाउट है नहीं ना, एल्कीन एल्काइन में तो कोई डाउट नहीं है ना। अगर डबल सिंगल बॉन्ड है तो वो एल्केन होता है functional group, ठीक है ना, ये भी लिख लो। डबल बॉन्ड है तो वो एल्कीन होता है, ठीक है। ट्रिपल बॉन्ड है तो कौन functional group है? वो एल्काइन है, ठीक है, एल्काइन है, अभी बताया। तो इसको भी functional group वाले में लिख लेना। और ये क्या है? ये तो सी एच ओ है, ये एल्डिहाइड है, ठीक है। ये क्या उन साथ दिख रहा है? ये एमाइड है, एसिड अमाइड दिख रहा है ना। अगर सी डबल बॉन्ड हो, ओ के बगल में एन दिख गया, अमाइड। अब ये देखो, ये ये वाला कौन सा है? अगर सी डबल बॉन्ड हो ऐसे दिख गया, सी डबल बॉन्ड हो बगल ऑक्सीजन दिख गया तो एस्टर है, ठीक है ना, ये चीज है, एस्टर है। और कौन सा हमने लिखा? ये ईथर है, देखो हमने ऐसे लिखा था ना आर ओ आर, तो वो कौन सा है? ईथर है, ठीक है ना। सारे चीज हो जाएंगे आराम से, functional group कोई दिक्कत नहीं होता पहचानने में, ठीक है ना। एक और लिखना चाहते हैं ताकि आपको जल्दी से क्लियरिटी आ जाए। मान लो ये वो है, यहाँ वो है, वो है, तो ये कौन सा है याद आया? R C double bond O O C double bond O R, ये एसिड एनहाइड्राइड था, एसिड एनहाइड्राइड, समझ रहे हो, एनहाइड्राइड था, क्योंकि देखो इसके बगल ये कार्बन को आर समझो, यहाँ पे आर समझो, तो सी डबल बॉन्ड हो, देखो इतने को कौन है, एनहाइड्राइड है, एसिड एनहाइड्राइड, समझ रहे हो आप। तो एक एक चीज समझ में आनी चाहिए आपकी, ठीक है। अब आगे, आगे बढ़े हम, आपको उम्मीद करते हैं अच्छे से सारी चीजें हम समझा चुके हैं। अगर कुछ डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लेना, ठीक है ना। बाकी नॉमेनक्लेचर का टेंशन मत लेना, एथेन मेथेन क्या होता है वो तो प्रॉपर डिटेल में पढ़ेंगे अपन, ठीक है ना, कोई घबराने की बात नहीं। आओ डिग्री आप कार्बन एंड हाइड्रोजन पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे देखो सीधी सी बात है, आपके पास सी एच थ्री है और सी एच थ्री है, तो हम पूछे बताओ कार्बन की डिग्री और हाइड्रोजन की डिग्री क्या होगी, तो ये कार्बन की डिग्री कितना होगा। अब ये देख लो ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच्ड है डायरेक्टली, तो ये कार्बन देखो एक कार्बन से अटैच्ड है, ये अटैच नहीं है, तो ये वन डिग्री कार्बन हुआ, ठीक है ना। और हाइड्रोजन जो कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन होंगे उनकी भी डिग्री क्या होगी, वन ही होगी, ये चीज याद रख लेना। इस कार्बन की डिग्री कितनी होगी, तो ये कितने कार्बन से अटैच्ड है, एक कार्बन से इससे अटैच है, तो इसकी डिग्री वन होगी। और इससे जुड़े जो हाइड्रोजन होगी उसकी भी डिग्री वन होगी। बात समझ गए, बस यही होता है सिंपल। मान लो हमारे पास सी एच थ्री है, सी एच थ्री है और सी एच थ्री है, ये एच लिख लो। अब मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, शॉर्ट में लिखता हूँ दोस्तों, तो कंफ्यूज मत होना, ऐसे ऐसे केवल कार्बन कार्बन ही दिखाऊँ, वो अंडरस्टूड है, कार्बन के चार हाथ है, ठीक है, तो कोई डाउट नहीं। तो ये कार्बन की डिग्री कितनी है, वन डिग्री है, क्योंकि ये कार्बन एक कार्बन से अटैच है। ये कार्बन की डिग्री कितनी है, थ्री डिग्री है, क्योंकि ये तीन कार्बन से अटैच है, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन। ये कार्बन डिग्री वन डिग्री है, ये कार्बन की वन डिग्री, और इससे जुड़े जो हाइड्रोजन होंगे उनकी भी डिग्री यही होगी, इसकी भी डिग्री वही होगी, वन ही होगी, ठीक है, समझ गए, कोई डाउट। अब एक चीज याद रख लेना, वन डिग्री को क्या बोलते हैं, प्राइमरी कार्बन, वन डिग्री को क्या बोलते हैं? प्राइमरी कार्बन। जो डिग्री बोल रहे हैं उसे प्राइमरी कार्बन बुलाते हैं। टू डिग्री को क्या बोलते हैं? सेकेंडरी कार्बन, सेकेंडरी कार्बन, ठीक है ना। थ्री डिग्री को टर्शियरी कार्बन बोलते हैं, टर्शियरी कार्बन। कोई डाउट? ठीक है। और चार डिग्री का भी अगर कहो तो लिखा दें, क्वाटनरी कार्बन बोलेंगे, क्वाटनरी कार्बन, ठीक है। कोई भी एग्जांपल कर लोगे आप, उम्मीद करते हैं। मान लो ऐसे ऐसे कुछ भी बना दो। इस कार्बन कितनी डिग्री है? चार डिग्री है, क्योंकि एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, एक कार्बन चार कार्बन से अटैच्ड है, एक दो तीन चार, कुछ भी, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। तो जो डिग्री ऑफ कार्बन होता है वही डिग्री ऑफ हाइड्रोजन होता है, क्योंकि degree of hydrogen depend on the degree of carbon which is which it is attached, ठीक है। अब डिग्री ऑफ हेलोएल्केन और एल्कोहल पढ़ेंगे, तो इसमें क्या होता है, थोड़ा सा अलग होता है। देखो इसमें देखना, ये हैलोजन है, हैलोजन है ना, तो ये हैलोजन किस कार्बन से अटैच्ड है? इस कार्बन से अटैच्ड है। ये कार्बन जिस कार्बन से जितने कार्बन से अटैच्ड होगा वही डिग्री होगा। तो ये कार्बन एक कार्बन से अटैच्ड होती है, इस है, इसकी डिग्री क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी भाई बताओ? वन डिग्री कार्बन। क्या हो जाएगी? One degree carbon. यहाँ पे डिग्री देखो, यहाँ पे क्या बताओगे, ये हैलोजन है, ठीक है, इसके बगल वाला कार्बन देखोगे, ये कार्बन है, ये कितने कार्बन से अटैच्ड है? एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन। तो ये डिग्री यहाँ पे क्या हो जाएगा? Three degree, three degree carbon, ठीक है ना। अब ध्यान देना, यहाँ पे अगर ये इस अल्कोहल की यहाँ पे अगर डिग्री पूछा जाएगा तो इसके बगल ये कार्बन है, तो ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है? वन दो तीन, तो ये थ्री डिग्री अल्कोहल होगा, three degree alcohol, three degree halide, one degree halide, ठीक है ना, कार्बन नहीं, ठीक है ना, कोई डाउट। अब डिग्री ऑफ अमाइन पढ़ेंगे, ठीक है ना। लेकिन जो डिग्री ऑफ अमाइन होता है ना, इसमें ऐसा ऊपर वाले जैसा नहीं होता। इसमें देखना, नाइट्रेज nitrogen is directly directly attached with, किसके साथ डायरेक्टली अटैच्ड है, अटैच्ड विथ, ये देखना है, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे ये जो नाइट्रोजन है अमाइन, कितने कार्बन से अटैच्ड है? एक कार्बन से डायरेक्टली, ये नहीं कि इसको भी गिनना, डायरेक्टली मतलब इससे डायरेक्ट, तो वन डिग्री अमाइन है, ये वन डिग्री अमाइन है, ठीक है ना। अब मान लो कुछ भी एग्जाम्पल ले लो, है ये लिख लो जो आपके समझ में आए, एन एच टू, तो ये कार्ब ये, ये वाला नाइट्रोजन कितने कार्बन से अटैच है? एक कार्बन, तो वन डिग्री अमाइन है, ठीक है ना। अब यहाँ कार्बन पे मत देखना, ये डायरेक्टली अटैच है इससे, इसका मत देखना इसके, इसके, ठीक है ना। तो नाइट्रोजन डायरेक्टली अटैच देखना, तो ये वन डिग्री है, ठीक है ना। अब देखो कुछ भी एग्जाम्पल जैसे ऐसे है, ऐसे ऐसे ऐसे, ये नाइट्रोजन कितने कार्बन से अटैच है? एक दो तीन, ये थ्री डिग्री अमाइन है, थ्री डिग्री अमाइन है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। और कुछ भी लिख लो जो आपके मन करे, ऐसे है, ऐसे, ठीक है ना। यहाँ पे देखो ये नाइट्रोजन कितने कार्बन से अटैच है, ठीक, चार कार्बन से, तो क्वाटनरी अमाइन हुआ, क्वाटनरी अमाइन, ठीक है ना, कोई दिक्कत। तो ये सब चीज़ें कंप्लीट होती हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ाएंगे आपको क्या, होमोलॉगस सीरीज और degree of unsaturation, homologous series पढ़ाएंगे, होमोलॉगस सीरीज, ये बेसिक बातें चल रही हैं सारी, डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, ठीक है ना, अनसेचुरेशन, वो सब चीज़ें पढ़ाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। कुछ डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, और बाकी जो एल्केन एल्काइन वाला स्ट्रक्चर किसी को और डाउट होगा ना तो कमेंट में पूछना, फिर उसको अगली वीडियो में अगर हम पढ़ाएंगे तो लास्ट में बता देंगे उसको, ठीक है ना। चीज़ें आराम से समझ में आनी चाहिए, ठीक है। कुछ डाउट हो तो पूछ लेना। और आपका होमवर्क है, मान लो एल्केन, एल्कीन और एल्काइन, ठीक है ना, एन बराबर एक, एन बराबर दो, एन बराबर तीन के लिए सबका स्ट्रक्चर बना के लाना, ठीक है ना, और स्ट्रक्चर बना के लाना तीनों के, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन का। जैसे एल्केन का फार्मूला पता है C N H two N plus two है, तो एन बराबर एक, एन बराबर दो, एन बराबर तीन, तो एन बराबर एक रखोगे तो क्या बनेगा सी एच फोर, एन बराबर दो रखोगे तो क्या बनेगा C H C two H six और सी थ्री एच एट बनेगा, ठीक है ना। तो ऐसे बनेगा। अब एल्केन है तो सिंगल बॉन्ड स्ट्रक्चर भी बना लेना, स्ट्रक्चर भी बना के लाना, ठीक है, स्ट्रक्चर भी बना के लाना एल्केन ऐसे। तो ऐसे एल्कीन का बनाना, एल्काइन का बनाना। अब एल्कीन एल्काइन का हमेशा एन बराबर दो से शुरू करना, एन बराबर एक के लिए नहीं बनता है, ठीक है ना। क्यों नहीं बनता है? क्योंकि एल्केन एल्काइन में देखो एल, एल्कीन में कम से कम सी डबल बॉन्ड सी होना चाहिए, और यहाँ पे एन बराबर एक, एन बराबर दो पहले से ही आ गया, ठीक है ना। ऐसे ही एल्काइन में सी ट्रिपल बॉन्ड सी होना चाहिए, तो कार्बन दो है, दो से ही इसलिए स्टार्ट होता है, ठीक है। बाकी कुछ डाउट हो तो पूछ लेना, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, थैंक यू।